हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। class-12 Ncert चैप्टर सेकेंड चल रहा है, जिस चैप्टर का नाम है Solution विलयन। इसमें हम क्रम से आपको वीडियोस दे रहे हैं, एक शॉर्टकट वीडियोज, मतलब आपको एक टॉपिक वाइज वीडियोज आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। आप लोग तैयारी करते चलें। यदि इसका हैंड रिटन नोट्स लेना तो कंटेक्ट नंबर आपको छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये कंटेक्ट नंबर है, इस पे आप कंटेक्ट कर सकते हैं। आज के इस लेक्चर में आप लोग सीखने वाले हैं वांट हाफ समीकरण, van't Hoff equation. Van't Hoff ने सन अठारह सौ सतासी में एक समीकरण दे दी भाई साहब। जैसे आप लोगों ने विलयन के बारे में इस चैप्टर में बृहद अध्ययन किया, आदर्श विलयन आपने समझा, जो राउल्ट के नियम का पालन करता है उसे हम आदर्श विलयन कहते हैं। राउल्ट के नियम के आधार पर हमने परासरण दाब की बात की थी कि जो राउल्ट के नियम का पालन करेगा, मतलब जिस भी विलयन का परासरण दाब राउल्ट के परासरण दाब के बराबर होगा वो आपका आदर्श विलयन कहलाता है। तो वांट हाफ साहब निकले बड़े चालू और उन्होंने आदर्श विलयन के परासरण दाब के बारे में अध्ययन किया और बोले भैया इससे हम एक समीकरण दे सकते हैं, साथ में हम इससे विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान की भी गणना कर सकते हैं। तो वांट हाफ साहब सन सत्रह सौ सतासी में अपने प्रयोगों में आदर्श विलयन और तनु विलयन के लिए अध्ययन किया परासरण दाब से संबंध में, और उन्होंने बताया कि भाई साहब जो हमारा एक प्रकार से आदर्श विलयन है ना, जो भी तनु या आदर्श विलयन है वो आदर्श गैस की भांति व्यवहार दर्शाते हैं। आदर्श गैस समीकरण पीवी बराबर एनआरटी होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, उसी से आप वांट हाफ समीकरण भी निकाल सकते हैं। जब भी हम आदर्श गैस समीकरण निकालते हैं तो दो चीजों की जरूरत होती है, एक बायल का नियम, एक चार्ल्स का नियम। थोड़ा सा आप लोग समझिए, बायल का नियम और आपका बच्चों चार्ल्स का नियम। ये चार्ल्स का नियम, दो नियम यहां पर जरूरत पड़ती है, एक बायल का नियम, एक चार्ल्स का नियम। तो बायल के नियम के ही आधार पर बायल वांट नियम हम कह सकते हैं, और चार्ल्स के नियम वांट हाफ नियम बोलते हैं यहां पर, बायल वांट हाफ नियम, और चार्ल्स के आधार पर चार्ल्स वांट हाफ नियम। देखो यहां पर जो पहला नियम है वो आपका वायल का नियम है। वायल साहब ने बताया था भाई, तो वायल वांट हाफ नियम, हाफ नियम, ठीक है, बायल वांट हाफ नियम। बायल ने बताया था कि यदि हम ताप को स्थिर रख दें, ताप को स्थिर रख दें, ताप को स्थिर रख दें, तो जो भी जैसे हम आदर्श गैस समीकरण निकालते हैं तो वहां पर दाब का प्रयोग किया जाता है कि गैस पर दाब, लेकिन यहां पर जो दाब लग रहा है वो परासरण दाब है बच्चों। क्या है? परासरण दाब है। तो ये जो परासरण दाब है वो समानुपाती होता है ताप स्थिर तो कंसंट्रेशन के, इस सांद्रता के समानुपाती होता है। वायल वांट हाफ नियम क्या कहता है कि जब हम आदर्श गैस की बात करते हैं तो हमारा जो दाब है वो यहां पर बच्चों परासरण दाब लेकर चलेंगे, क्योंकि आदर्श गैस में दाब लेकर चलते हैं। और बच्चों यहां पर बायल वाण्ट हॉफ है जो कि आदर्श विलयन के लिए है, तो यहां पर परासरण दाब की बात करते हैं, ठीक है, जिसको हम पाई से भी दर्शाते हैं, या करके हम कह सकते हैं या पाई समानुपाती सी, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। दूसरे बाबा जी आए जो चार्ल्स वाण्ट हॉफ थे, मतलब चार्ल्स के नियम के आधार पर वाण्ट हॉफ ने अपना नियम दिया, वाण्ट हॉफ नियम। इस बार उन्होंने कहा कि भाई इस बार हम ताप स्थिर नहीं रखेंगे, इस बार सांद्रता को स्थिर रखेंगे। सांद्रता को स्थिर रखते हैं। जब सांद्रता को स्थिर रखेंगे तो यह परासरण दाब इस बार ताप के समानुपाती होगा, ठीक है। या करके बच्चों पाई समानुपाती हम टी लिख सकते हैं। उपरोक्त तो दोनों को मिला दें तो हमारा बन जाता है सामान्य विलयन समीकरण, जिसे हम वाण्ट हॉफ समीकरण बोलेंगे, सामान्य विलयन समीकरण, ठीक है। यदि दोनों को मिला दें बच्चों तो P समानुपाती CT, या हम कह सकते हैं पाई समानुपाती CT। समानुपाती हटाते हैं तो एक नियतांक लग जाता है RCT, या हम P बराबर CRT भी कह सकते हैं बच्चों, या हम कह सकते हैं पाई बराबर CRT कह सकते हैं, ठीक है। ये दोनों ही दोनों आपके वाण्ट हॉफ समीकरण हैं, ठीक है। उपरोक्त दोनों को मिलाने पर जहां आर क्या है, एक स्थिरांक है। यहां पर बायल वाण्ट हॉफ ने, आप देखो भाई लिखना है तो आपको सिस्टमेटिक लिखना है, नोट्स भी बनाना है तो आप परेशान नहीं होंगे। स्थिर ताप पर किसी विलयन का परासरण दाब उसके सांद्रता के समानुपाती होता है, पी समानुपाती सी हो गया। चार्ल्स वाण्ट हॉफ नियम, स्थिर सांद्रता पर किसी विलयन का परासरण दाब उसके परम ताप के समानुपाती होता है, यानी पी समानुपाती टी हो गया। यदि दोनों को मिला दें तो पी समानुपाती सी टी हो गया, और यहां पे समानुपाती हटा तो आर एक नियतांक लग गया, तो पाई बराबर सी आर टी हो गया। जहां पर यदि पाई जो है वो पी के बराबर है तो पाई हमारा या पी बराबर आर सी टी कर दो, या पाई बराबर आर सी टी या सी आर टी। यही वाण्ट हॉफ समीकरण है। यही वाण्ट हॉफ समीकरण लिखोगे ना, यदि क्वेश्चन बन जाता है कि वाण्ट हॉफ समीकरण की स्थापना करिए, तो फिर आप लोग आसानी से कर सकते हैं ना, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों। अभी तक यदि नोट्स नहीं लिए हैं तो नोट्स ले सकते हैं। कंटेक्ट नंबर आपको बता दिया जाता है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, मात्र हंड्रेड रुपीज चार्ज लगता है बच्चों। प्रॉपर रूप से आप हैंड रिटन नोट्स लेकर के और प्रॉपर रूप से तैयारी कर सकते हैं। अच्छा चलिए शुरू करते हैं हम किसकी, परासरण दाब से आदर्श विलयन के आणविक द्रव्यमान की गणना। तो आपको निकालना है परासरण दाब से अवाष्पशील विलेय के आणविक द्रव्यमान की गणना। देखो आप, आप निकालो बच्चों वाण्ट हॉफ समीकरण। क्या निकालो, वाण्ट हॉफ समीकरण। क्या है वाण्ट हॉफ समीकरण, तो अभी आपने निकाल लिया तो अब निकालने की जरूरत है नहीं। पाई बराबर क्या होता है, सी आर टी, जहां सी क्या है, एक सांद्रता है, और सांद्रता क्या कहलाता है बताओ, परंतु सांद्रता क्या कहलाता है आप ही बताओ। एक निश्चित आयतन में विलेय के मोल की संख्या, ठीक है, जहां आपका एनबी क्या है, विलेय के मोल की संख्या है, विलेय के मोल की संख्या, सही है, मोलों की संख्या है। और बच्चों आपसे कह दिया जाए भी क्या है, भी क्या है बताओ, विलयन का, विलयन का लीटर में आयतन है, विलयन का लीटर में आयतन है, ठीक है। अच्छा ये चीज हो गया, इसको मैं यहां पे यदि रख दूं तो पाई बराबर कितना हो जाएगा, एनबी अपान भी आर टी। अब मुझे एनबी का मान कितना होता है ये चीज पता होना चाहिए। एनबी क्या है, मोल की संख्या। मोल की संख्या कैसे निकालते हैं, जो भी पदार्थ है उसकी मात्रा, उसका आणविक द्रव्यमान। जैसे मैं कह दूं कि डब्ल्यू बी क्या है, तो विलेय की मात्रा है, यानी विलेय का द्रव्यमान है, विलेय का द्रव्यमान है। आपसे कह दूं एम बी क्या है, विलेय का आणविक द्रव्यमान है, विलेय का आणविक द्रव्यमान है, ठीक है। द्रव्यमान और आणविक द्रव्यमान में अंतर होता है। द्रव्यमान आपका ग्राम में दिया रहेगा, किलोग्राम में दिया रहेगा, आणविक द्रव्यमान आपको ज्ञात करना होगा। अब इसको यदि यहां पे रख दिया जाए तो पाई बराबर कितना हो जाएगा, एनबी का मान कितना है, डब्ल्यू बी बटा एम बी, इंटू में आपका आर टी है ये बच्चों, और नीचे भी है तो भी रहने दो। मुझे एम बी का मान निकालना तो एम बी पक्षांतर कर दूं, भाई विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान की गणना की जाती है, तो W B R T upon pi, pi इधर ले जाओ भी हो जाएगा। यही है भाई विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान की गणना, ठीक है। इससे हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन ज्ञात करते हैं। अब आप लोगों को एक संशय होगा कि सर बी क्यों लिए, तो भाई विलयन जो होता है बच्चों दो घटकों से मिलकर बना होता है। जो विलयन है वो दो घटकों से मिलकर बना होता है हमेशा, ये आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए। एक आपका विलायक और एक आपका विलेय। विलायक को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, विलेय को बी से। यदि इसके मात्रा की बात की जाए तो डब्ल्यू आपका हो जाएगा डब्ल्यू ए और इसका हो जाएगा डब्ल्यू बी। यदि आणविक द्रव्यमान की बात की जाए, आणविक द्रव्यमान की बात की जाए तो एम ए और इसका हो जाएगा एम बी, ठीक है। यदि आयतन, यदि मात्रा होता तो हम फिर वी ए भी भी कर सकते थे। तो फिलहाल ये जो हमारा परासरण दाब से अवाष्पशील विलेय के आणविक द्रव्यमान की गणना, ये चीज अपन कर, कर सकते हैं। और परासरण जो दाब से संबंधित है वाण्ट हॉफ समीकरण, वो आप कर लेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर कर दें बच्चों। और निरंतर आप लोगों के लिए मेहनत किया जा रहा है। हमारे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नोट्स नहीं लिए तो अभी तक नोट्स लेकर के तैयारी करें। कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, हंड्रेड रुपीज चार्ज है, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।